इस कहानी में एक लड़का अपने दोस्त की मॉम के साथ खुदाई कर डालता है। मूवी के स्टार्ट होते ही हम जोनाथन और उसके पेरेंट्स को देखते हैं। वो लोग जोनाथन को छोड़ने के लिए आए थे क्योंकि जोनाथन पढ़ने के लिए बाहर जा रहा था। अगले सीन में हम जोनाथन को स्कूल में देखते हैं। फिर वो अपने रूम में आता है जहां पर वो स्किप से मिलता है जो उसका रूम पार्टनर होता है। वो दोनों एक दूसरे से बात करते हैं। इसके बाद स्किप उसे बताता है जब भी यहाँ कोई नया स्टूडेंट आता है तब सीनियर ब्रा और पैंटी में उनकी रैगिंग लेते हैं। इसके बाद वो अपने कपड़े उतार कर उसे बताता है कि उसने भी रेड कलर की ब्रा और पैंटी पहन रखी है और उसे भी पहनना होगा। इसके बाद वो जोनाथन को ब्लैक कलर की ब्रा और पैंटी पहनने के लिए देता है। जोनाथन उसकी बातों में आ जाता है। इसके बाद जब वो दोनों ब्रा और पैंटी पहनकर नीचे आते हैं तब स्किप जोनाथन को आगे करके हॉस्टल का मेन गेट बंद कर देता है। जोनाथन जैसे ही बाहर जाता है उसके आसपास बहुत सारे लड़कों की भीड़ इकट्ठी हो जाती है और सब उसका मजाक बनाने लगते हैं। जोनाथन समझ जाता है ये सब स्किप ने ही किया है और ये उसी का प्लान था। जोनाथन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है लेकिन स्किप दरवाज़ा नहीं खोलता। इसके बाद जोनाथन पाइप से चढ़कर अपने रूम में पहुंचता है। अगले सीन में हम जोनाथन को कैंटीन में डिनर करते हुए देखते हैं जहां पर सभी लड़के उसका मजाक बनाते हैं और उस पर कमेंट पास करते हैं। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। ये देखकर स्किप को थोड़ा बुरा लगता है। इतनी इंसल्ट होने के बाद जोनाथन उठकर वहां से अपने रूम में आ जाता है। स्किप उसके पीछे आता है जहाँ पर वो देखता है जोनाथन ने फांसी लगा ली है। इसके बाद वो जल्दी से प्रिंसिपल और बाकी सभी लोगों को बुलाता है, लेकिन वो जैसे ही कमरे में आते हैं वहां पर जोनाथन की जगह एक स्टैचू लटका हुआ था जो ब्लैक कलर की बिकनी पहने हुआ था और उसके मुंह पर प्रिंसिपल की फोटो लगी हुई थी। ये देखकर प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और स्किप को अपने ऑफिस में बुलाता है। प्रिंसिपल के जाने के बाद जोनाथन स्किप को देखकर हंसता है और उसे कहता है अब हम दोनों का हिसाब बराबर हो गया। इसके बाद दोनों लोग हंसने लगते हैं। इसके बाद ये दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। अगले सीन में ये दोनों बियर खरीदने जाते हैं और रूम पर आकर पीते हैं। फिर दोनों एक दूसरे के साथ अपने सीक्रेट शेयर करने लगते हैं। जोनाथन उसे बताता है उसने ये एग्जाम चीटिंग करके पास किया है और वो अभी तक वर्जिन है, उसकी कोई भी गर्लफ्रेंड नहीं रही है। ये सुनने के बाद स्किप ठान लेता है वो अपने दोस्त की वर्जिनिटी तुड़वा कर रहेगा। स्किप जोनाथन के साथ दो लड़कियों को बाहर लेकर जाता है जिससे जोनाथन उन दोनों लड़कियों में से किसी के साथ घपाघप कर सके, लेकिन जोनाथन रास्ते में कार में ही उल्टी कर देता है और स्किप का प्लान फेल हो जाता है और वो लोग वापस आ जाते हैं। लेकिन जोनाथन बेस्ट फ्रेंड होता है और उसने मन बना लिया था वो अपने दोस्त की सेटिंग करवा कर ही रहेगा। इसके बाद वो उसे एक गर्ल्स हॉस्टल में लेकर जाता है, लेकिन जोनाथन वहां पर भी गड़बड़ कर देता है जिसकी वजह से प्रिंसिपल जोनाथन को स्कूल पार्टी में आने पर बैन लगा देते हैं। जब उसे ये पता चलता है वो पार्टी में नहीं जा सकता तब स्किप उसे हंड्रेड डॉलर का नोट देकर शिकागो जाने के लिए कहता है क्योंकि वहां पर उससे कोई ना कोई लड़की ज़रूर पट जाएगी। जोनाथन वहां पर जाना नहीं चाहता था लेकिन स्किप के फोर्स करने पर वो रेडी हो जाता है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं जोनाथन शिकागो पहुंच जाता है और वो एक बार में जाता है जहां पर उसे काफ़ी सारी लड़कियां मिलती हैं लेकिन उसे कोई भी भाव नहीं देती। काफ़ी टाइम बीतने के बाद जोनाथन के पास एक लड़की आती है, वो उससे बात करती है लेकिन उसके मुंह पर काले रंग से पेंटिंग बनाकर उसका मजाक उड़ाकर वहां से चली जाती है।
ये सब एक औरत देख रही थी और वो उसके पास आकर उसके फेस को साफ करती है और उससे मीठी मीठी बातें करने लगती है। उस औरत का नाम एलन था। जोनाथन उसे ये नहीं बताता वो स्कूल में पढ़ता है। वो उसे झूठ बोल देता है कि वो पी एच डी की तैयारी कर रहा है। इसके बाद वो दोनों एक लिफ्ट में जा रहे होते हैं, तभी ये दोनों करीब आ जाते हैं, लेकिन जोनाथन एलन को लिफ्ट में ये सब करने से मना कर देता है। इसके बाद एलन उसे अपने होटल रूम में लेकर जाती है। इसके बाद ये दोनों होटल रूम में एक रंगीन खेल खेलते हैं। दूसरी तरफ स्किप जोनाथन के लिए परेशान हो रहा था क्योंकि वो अभी तक शिकागो से वापस नहीं आया था। अब वो जोनाथन को ढूंढने जाने ही वाला था, लेकिन तभी जोनाथन आ जाता है। वो उसे बताता है अब वो वर्जन नहीं रहा और वो अपने से दोगुनी उम्र की औरत के साथ बजाकर आ रहा है। ये बात पूरे स्कूल में फैल जाती है और जोनाथन स्कूल में पॉपुलर होने लगता है। अगले वीकेंड पर जोनाथन फिर से एलन से मिलने के लिए जाता है और दोनों जमकर खुदाई करते हैं। इन दोनों के बीच में ऐसा काफ़ी टाइम हो चुका था। अब जोनाथन एलन से प्यार करने लगा था और वो एलन को अपने दिल की बात बता देता है, लेकिन एलन उसे समझाती है उन दोनों के बीच जो कुछ भी है उसे ऐसे ही चलने दिया जाए। उस टाइम जोनाथन उसकी बात मान जाता है। इसके बाद एलन उसे कुछ कपड़े दिलाने के लिए लेकर जाती है। जोनाथन कपड़े पहनकर ट्राई कर रहा होता है, तब जोनाथन का कोट एलन के पास होता है और वो उसके पॉकेट में उसका I card देख लेती है, जिससे वो समझ जाती है वो एक स्कूल बॉय है और वो पी एच डी नहीं कर रहा है। ये जानने के बाद उसे अपनी गलती का एहसास होता है, इसलिए वो जोनाथन को बिना कुछ बताए वहाँ से चली जाती है। जोनाथन उसे जाते हुए देख लेता है और उसे रोकने के लिए उसके पीछे भागता है, लेकिन एलन वहाँ से जा चुकी होती है। इसके बाद जोनाथन स्किप को एलन के बारे में बताता है। स्किप उसे कहता है तुम एलन को भूल जाओ, लेकिन जोनाथन उसे प्यार करने लगा था। अब उसका मन पढ़ाई में भी नहीं लगता और वो दिन रात बस एलन के बारे में ही सोचता रहता और अपनी मूली को मसाज देता रहता, जिसकी वजह से वो कमज़ोर भी हो रहा था। उसके मार्क्स डाउन होने लगे थे। इसके बाद वो अपने स्कूल से भागने की कोशिश करता है, लेकिन स्किप उसे भागने से रोक लेता है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं जोनाथन का एडमिशन हार्वर्ड में हो चुका था, जिसे सेलिब्रेट करने के लिए स्किप जोनाथन को अपने घर लेकर जाता है। इसके बाद जोनाथन उसके मॉम और डैड से मिलता है। तब वो शॉक हो जाता है क्योंकि उसकी मॉम वही औरत थी जिसके साथ वो खुदाई कर रहा था। लेकिन एलन और जोनाथन सबके सामने अनजान बनने का नाटक करते हैं। डिनर करते टाइम भी जोनाथन और एलन बात करते हुए ऑकवर्ड हो जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं सब लोगों के सो जाने के बाद एलन जोनाथन से बात करने के लिए उसके रूम में आती है, लेकिन जोनाथन उससे बात करने से मना कर देता है क्योंकि वो उसे बिना कुछ बोल कर ही चली गई थी। तभी उन दोनों को स्किप की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे सुनने के बाद एलन तुरंत ही वहां से निकल जाती है। इसके बाद हम देखते हैं स्किप अपने डैड की दारू की बोतल चुरा कर ले आया था, जिसे वो जोनाथन के साथ पीना चाहता था। इसके बाद वो दारू को एंजॉय करते हैं। अगले सीन में ये दोनों अपने स्कूल वापस आ जाते हैं। तभी जोनाथन स्किप को बताता है अगले वीकेंड वो शिकागो जा रहा है, वो कुछ टाइम अकेले रहना चाहता है। इसके बाद हम देखते हैं जोनाथन होटल में एलन से मिलता है, जहां पर एलन उसे अपने हस्बैंड के साथ प्रॉब्लम के बारे में बताती है। एक बार ये दोनों फिर अपना कंट्रोल खो देते हैं और घपाघप करते हैं। तभी उसके रूम की बेल बजती है, जहां पर स्किप और उसके कुछ फ्रेंड जोनाथन को सरप्राइज देने के लिए आए थे। जोनाथन को ऐसा लग रहा था कि कोई रूम सर्विस वाला होगा। दरवाज़ा खुलते ही स्किप अपने सभी दोस्तों के साथ रूम के अंदर घुस जाता है और वो अपनी मॉम को देखकर शॉक हो जाता है और गुस्से में वहां से निकल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं जोनाथन स्किप से माफ़ी मांगता है और उसे बताता है कि उसे नहीं पता था एलन उसकी मॉम है। ये सुनते ही स्किप जोनाथन के मुंह पर एक ज़ोरदार पंच मारता है और उसे कहता है पहले तुम्हें नहीं पता था, लेकिन उस दिन मेरे घर जाने पर तो तुम्हें पता चल गया, फिर भी तुम मेरी मॉम से मिलने के लिए होटल रूम में क्यों गए। जोनाथन उससे माफ़ी मांगता है, लेकिन इन दोनों में लड़ाई होने लगती है। लड़ते हुए दोनों इंजर्ड हो जाते हैं और अपने हॉस्टल रूम में आ जाते हैं। जोनाथन फिर से माफ़ी मांगता है। इस बार स्किप उसे माफ़ कर देता है। वो सोचता है अब तो जोनाथन ने स्वाद चख ही लिया है, अब लड़ने से भी क्या फ़ायदा। ये दोनों फिर दोस्त बन जाते हैं। इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।